आप सुन रहे हैं आज तक रेडियो से भी ज्यादा लोगों के ठीक होने से सक्रिय मामले 21.11 प्रतिशत रहे गए हैं। स्वस्थ होने वालों की तुल्ला में संक्रमण के नए मामले ज्यादा होने से सक्रिय मामले 15,586 बढ़े हैं। ICMR की तरफ से जारी हुए आखनों के अनुसार अब तक 16.11 लाख से ज्यादा कोरोना के सैंपल्स की जाँच हो चुकी है। इसे मिलाकर अब तक देश में 16.4 करोण से ज्यादा कोरोना के सैंपल्स की जाँच की जा चुकी है। लाइन ओफ एक्चुल कंट्रोल पर बढ़ते तनाव के बीच भारती सेना के प्रमुक जेनरल एमेम नर्वणे ने कहा है कि स्थिती बहुती नाजुक और गंभीर है, हम बातचीत के जरिये स्थिती से निपटेंगे, इस बीच भारत और चीन के सेने अधिकारी बातचीत के ज दुनिया भर की सरकारों से विदेशी चातरों की सुरक्षित घर वापसी की अपील की है। बीजेपी और विपक्षी दल आमने सामने हैं। विपक्षी पाचियों ने परिक्षाओं को स्थगित करने की मांग करते हुए सुप्रीम कोट तक मामला पहुँचाया है। सुप्रीम कोट ने परिक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में तीन साल की बच्ची की लाश मिलने के मामले में पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है। पुलिस के मताबिक बच्ची के साथ रेप करने के बाद उसकी हत्या कर दी गई थी और लाश को गन्ने के खेत में फेंक दिया गया था। तीन साल की बच्ची बधवार को अपने घर के बाहर खिल रही थी जिसके बाद से वो लापता हो गई थी। वहीं अब तक इस मामले में किसी की भी गिरफतारी नहीं हुई है। प्रफ धकेलने का आरोप लगाया है और कहा है कि इस आर्थिक तबाही के लिए विद्ध मंतरी निर्मला सीता रमन को खुद इस्तीफा देना चाहिए और फिर प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी को उन्हें बर खास्त कर देना चाहिए। सुनामी का अलर्ट जारी नहीं किया गया है। बुकम से हुए किसी भी नुकसान और पीडितों के बारे में भी कोई जानकारी नहीं है। सैयुक्त राश्टर संग दुबारा जारी किये गए नए डेटा में ये कहा गया है कि लोगों को घरीबी रेखा से उपर लाने के लिए दशकों में हुई प्रगती फिर पीछे की ओर चले जाएगी। युएन ने कहा है कि कोविड-19 महमारी ने महिलाओं को बहुत ज्यादा प्रभावित किया है और 2021 तक साड़े चार करोड से ज्यादा महिलाओं और लड़कियों को अत्यधिक गरीबी की तरफ धाकेल दिया जाएगा। अमेरिकी हथियारों के आपूरती पर इसराइल की सहमती शामिल नहीं थी। भारत के टेनिस खिलाडी सुमित नागल, दूसरी वरियता प्राप्त और विश्व के तीसरे नमबर के खिलाडी आस्ट्रिया के डॉमिनिक थीम से गुरुवार को लगातार 36, 36, 26 सेटों में हार क यूएस ओपन चैनिस टूर्नामेंट से बाहर हो गए हैं। तो ये थे अब तक के खास-खास समाचार, इजाज़त दीजिए नमसकार।